तो बताईये सर आपको कैसी लगी पिच्चर जो जी सिसाब से बनाई गई है मैं तो इसका फेन होगा और रहे कि दूसरी बात इतनी जबर रजस यह वह वह भी रियल इस्टोरी पर यह पिच्चर आधारित है और पहली बार मैं ऐसा सोच सकता हूं कि अपने देश में ऐसे भी कोई सक्स है और ऐसे भी कोई प्रोफेसर है कि इतना अच्छा उनकी स्टोरी हो सकती है तो आज मैं देख करके मतलब स्टाटिक से ले लास तक बीच बीच में थोड़ा बहुत मुरे आंक में पानी भी आया कि देखें कि अपने देश में ऐसे मतलब हो जाते हैं कि मेरे साथ मेरे साथ इतना मतलब 10% मेरे साथ आइसा कांड हुआ होगा लेकिन मतलब अपने रियल स्टोरी में ऐसी जोड़ी गई है यह यह मुवी जो है हर एक वेक्ति हर बच्चे और हर एक कोई भी हो हर एक इंडियन को देखनी जो सोय है उनको हर परिवार के साथ भले एक दिन कॉल प्रोफेसर का कैसे करेक्टर देखिए वो प्रोफेसर इतने अच्छे हैं वो एक शिक्षा मंतरी से वो एक एवाड लिये और शिक्षा मंतरी यहां तक उनको आस्वासन देते हैं कि आपको कभी भी कोई जरूवत पड़े तो आप आज ही हमारा घर आपके लिए खुला है और उनका जो है जब उनको जरूवत पड़ता है तो केमरीज में उनकी इंट्री हो जाती पढ़ने के लिए खुस हो जाते हैं उनको पैसे की जरूवत गरीब भर के लड़के रहते हैं यह को स्थापीस के लड़के रहते हैं उनके काम करने और उनके पिता जी रहते हैं थो आज जो है अपना देश आगे निकल चुका है तो मैं यहीं चाहूंगा कि आज ही अपना जो सिस्टम है यह चेंज होना चाहिए जो गरीब लड़का अगर पढ़ना चाहिए तो कैसे पढ़े तो यह कुछ नियम कानून निकालना चाहिए कि वो भी आगे बढ़े आईटिया ह करें और पढ़ सके तो यह कुछ अच्छा रस्ता निकालिया कि कोई भी सिच्छा मंत्री और किसके सामने जाके भीक ना मांगे और किसको यह ना करें तो मैं यहीं चाहता हूं और दूसरी बात है कि कोई उसका फाइदा नूखाए जो जिसमें इसमें बताया गया कि उसका अच्छे बच्चे लोगों गरीब बच्चे लोगों फ्री में पढ़ाते हैं कोचिंग करते हैं और आगे ले और यह रितीरोशन की बात तो मैं तो वह लूँ कि हरें मूवी के उनका जितना भी मूवी आए उसे जाटा दीजिए इसमें उन्होंने इतना अच्छा एक्टि एक्टिंग आप देखेंगे तो बोलेंगा आपके भी आंग में से आंसुआ जाएगा कुई एक प्रोफेसर जो है साइकल पर पापड़ बेशता है कुछ आपको हिंग दूँगा बस मूवी आपको देखना पड़े तो आप के हिसाब से ये फिल्म धमाल मचाएगी बॉक् हर एक बच्चे लोग के हाथ में और हर एक जो है इंडियन के हाथ में क्यों ये सच्ची घटना पर आधारीत पिच्चर है तो हम चाहेंगे कि ये पिच्चर फ्लाप ना होके और अपने रितिक रोशन की जो है इतने दिनों के बाद ये मूवी आईगा और उन्हेंने पर इच्चर है क्योंकि ये हर एक इंसान को देखने है पिच्चर है मैं यहीं चाहूँगा आप लोग शिरिफ पांच लेके निकलते हैं और ये मूवी को जितना भी इस्टार दिया जाए कम है तो मैं इस मूवी को जिसने भी मेहनत करके मूवी बनाई इंतने भी डार्यक् और इतना अच्छा एक्टिंग करने के बाद उनको भी पास भूना है थैंकियो सोबस्तार